जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे वर्ल्ड कप के सबसे बड़े मैच की, जो कि खेला जाएगा भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। दोस्तों सुपर संडे का ये इकलौता मैच है और आप सब लोग मुझे लगता है बेसब्री से Udcra की वीडियो का वेट कर रहे होंगे। क्यों? क्योंकि जो बंदा आपको इतने डिटेल में सब कुछ बता रहा है, आई मीन टू से आपको पिच का फोटो तक लेके आ रहा है, आपको टॉस वाइज दोनों टीमों की प्राइम Team दे रहा है। लाइक सबसे पहले तो आपको प्राइम प्लेयर्स मिलते हैं दोनों टीमों के, और उसके बाद टॉस वाइज कि अगर भारत पहले बैटिंग करेगा तो आपकी हेड टू हेड की प्राइम Team क्या रहेगी, और अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगा तो आपकी हेड टू हेड की प्राइम Team कैसी रहेगी। प्लेयर बैटल आपको इस वीडियो में मिलता है और पिछले मैचेस की परफॉर्मेंस ज़रूर दिखाई जाती है ताकि आपको ये ना लगे कि आपके साथ चीटिंग हो रहा है, राइट। तो चलिए सबसे पहले पिछले मैचेस की परफॉर्मेंस आपको दिखाई जाएगी। आ, आधा मिनट लगेगा, इससे ज़्यादा मिनट नहीं लगेंगे दोस्तों। तो ये देखिए, ये हेड टू हेड की Team नहीं थी, ये ग्रैंड लीग की Team थी जिसमें लिडे आपको कैप्टन नज़र आ रहे हैं, जो पाकिस्तान और नीदरलैंड्स का मैच था ये पूरा हो चुका है। और ये आपको मीकरन आपको वाइस कैप्टन नज़र आ रहे हैं, और ये Team देके गई है एक हज़ार अठासी पॉइंट्स। और जो हेड टू हेड की Team है वो हमारी देके गई है नौ सौ बारह पॉइंट, और ये भी कम नहीं है। इनफैक्ट आठ सौ पचानवे पॉइंट जो ओपोनेंट के हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन उसका पंगा Udcra से पड़ गया, केवल उसकी ये गलती है। और ये थी हमारी हेड टू हेड की Team. ये देखिए सेम Team आपको मिली थी, कोई भी इस Team में आपको चेंज नज़र नहीं आएगा। सेम Team आपको टेलीग्राम पे दी गई थी। और ये उससे जो पिछला वाला मैच था, जो फर्स्ट मैच था वर्ल्ड कप का, उस पर देख सकते हो आप दोस्तों, सेम Team आपको दी गई थी। रचिन रविंद्रा कैप्टन दिए गए थे, बटलर वाइस कैप्टन दिए गए थे। सेम Team आपको मिली थी, हेनरी और एक और बंदा था जिसकी वजह से हम जीते थे, ये शायद बेयरस्टो, पता नहीं मेरे ध्यान में नहीं है, लेकिन ये देखिए ये इस Team का प्रदर्शन था। आठ सौ इकतालीस पॉइंट भी एक हेड टू हेड की Team के लिए बहुत होते हैं, लेकिन फिर वही बात, पंगा Udcra से पड़ गया तो बेचारा हार गया, और अच्छे खासे मार्जिन से हार के गया। खैर यहाँ तो, और ऐसा नहीं कि दो तीन मैचों में तुक्का लगता है उसको, पूरा का पूरा एशिया कप आप उठा के देख लीजिए। ये देखिए ये एशिया कप का फाइनल है जिसमें हमारा ये कैप्टन नजर आ रहा है आपको सिराज। ये एक हज़ार पॉइंट्स है दोस्तों, ये आठ सौ पचपन पॉइंट है, नौ सौ चौहत्तर पॉइंट्स है। कमाल का Pitch Report दोस्तों, कमाल का प्रदर्शन है आपका और हमारा, है ना, आपका भी है दोस्तों, ऐसा मत सोचिए। तो चलिए सब्सक्राइब आपने कर लिया है, कमेंट स्किप करेंगे दोस्तों, केवल पहला कमेंट पढ़ा जाएगा। आपकी सारी वीडियोस मैं बिना स्किप के पूरी देखता हूँ, ठीक है। तो आपको वीडियो पूरी देखनी है। अगर आप भी ये सत्तर हज़ार, ये दो लाख या पचहत्तर हज़ार या कोई भी बढ़िया अगर देख अमाउंट विन करना चाहते हो तो वीडियो पूरा देखिए। और मेरे टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब डायरेक्टली वीडियो की तरफ चलते हैं। बैट बॉल पे दोस्तों पच्चीस हज़ार का फ्री गिव अवे लगा हुआ है और थर्टी थ्री की लीग लगी हुई है, थर्टी नाइन वाली छः रुपये डिस्काउंट पे मिल रही है, मतलब तीस की तीस टीमें आपको थर्टी थ्री में लगाने को मिलेंगी। और माई मास्टर इलेवन पे दोस्तों एक लाख, कितने का, एक लाख रुपए का फ्री गिव अवे लगा हुआ है और सैंतालीस वाली लीग लगी हुई है जिसमें सबसे कम कमीशन है। तो आप जो चाहे वो कॉन्टेस्ट खेल सकते हैं। अब चलते हैं Pitch Report की तरफ। चिदम्बरम, यदि आपको नॉलेज हो और आप क्रिकेट के टच में हो ना दोस्तों, तो आपको रिसेंटली पता लगेगा, जब भी आप चिदम्बरम का नाम लोगे तो चिपॉक चिपॉक और आपके माइंड में आएगा spin spin spin, low scoring ground, है ना। आपके माइंड में यही आता है कि लो स्कोरिंग ग्राउंड है, स्पिन फेवर करेगा। नहीं दोस्तों, बिल्कुल भी नहीं, आप गलत हो। अरे हमें गलत कह रहे हो? जी हाँ दोस्तों, रिसेंटली यहाँ पे ना पिच चेंज किया गया है, लाल मिट्टी को बदल दिया गया है, काली मिट्टी में क्ले का कंटेंट काफ़ी डाल दिया गया है, पिच ड्यूरेबल हो चुका है। ड्यूरेबल का मतलब नहीं पता तो ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग जिसको कहते हैं कि ज़्यादा नहीं टूटेगा, ज़्यादा देर तक चलेगी, तो उस लिहाज से ये बैटिंग ट्रैक बना दिया गया है। अब आप कहेंगे कि सर आपने तो कहानी चेंज कर दी। भाई मेरा काम है, अगर मैं आपको ना बताता तो आप तो सारे स्पिनर लेके और लो स्कोरिंग ग्राउंड के अकॉर्डिंग Team बना लेते। दोस्तों हाई स्कोरिंग ग्राउंड बन चुका है, क्ले कंटेंट ऐड कर दिया गया है, काली मिट्टी को ऐड कर दिया गया है, पिच बेहतर रहेगी, फ्लैट विकेट है। अरे यार अब तो लाइक करना पड़ेगा, इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपने बता दी है, है ना। चिपॉक अब पहले वाला चिपॉक नहीं रहा दोस्तों। एक लाइक ज़रूर कर देना, एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कर देना। वीडियो कंटिन्यू करते हैं। एवरेज स्कोर दो सौ सैंतालीस है। एशिया 11 ने बहुत पहले की बात है दोस्तों, ये फॉलो मत करिए, ये फॉलो मत करिए, तीन सौ सैंतीस बहुत पहले लगा था। बैटिंग की बात करें दोस्तों, स्पिनर्स के लिए मैंने अब भी हेल्पफुल लिखा है, लेकिन अब रहने नहीं वाला, ठीक है। अबव 300 बहुत कम बना है क्योंकि ये ओवरऑल रिकॉर्ड उठाया हुआ है ना हमारे कंप्यूटर ऑपरेटर ने, लेकिन अगर वो हमारी बराबरी कर ले तो फिर वही ना Udcra बन जाए, ठीक है। तो ये देखिए जो 22 मार्च को यहाँ पे मैच हुआ था, ये ध्यान से देखना आप, जो 22 मार्च को मैच हुआ था यहाँ पे दो सौ उनहत्तर रन बन गए बन गए थे दोस्तों। छः महीने लगभग पहले मैच हुआ था। यहाँ पे देखिए शामी को भी विकेट मिले हैं, पेसर है, सॉरी सिराज को विकेट मिले हैं, हार्दिक पांड्या को मिले हैं, यानी पांच विकेट स्पिनर्स को मिले हैं और पांच ही विकेट यहाँ पे पेसर्स को मिले हैं। और जड्डू ने यहाँ पे बहुत अच्छी बॉलिंग की है, तो ऐसा नहीं है कि केवल स्पिनर ही आपको विकेट दिलाएंगे, लेकिन उसके बाद मुझे लगता है ये पिच चेंज की होगी, क्योंकि फिर भी सेकेंड इनिंग्स में भी हेल्प तो देख लो, हेल्प तो यहाँ पे स्पिनर्स को मिली है, लेकिन ये फिर मैच पुराने हैं, इसके बाद चेंज हुआ है ग्राउंड, ठीक है। यहाँ पे उठाते हैं, स्कोर ज़रूर बन रहे हैं दोस्तों, ऐसी बात नहीं कि स्कोर नहीं बन रहे, ये देखिए ना स्कोर ज़रूर बन रहा है, दो सौ इक्यानवे विकेट गिरे ही नहीं, दो सौ सत्तासी।
देखो स्कोर तो बन रहा है और पेसर विकेट भी ले रहे हैं, कोई कॉटरल लेके गया, कीमो पॉल लेके गया, अल्जारी जोसेफ लेके, सारे पेसर्स लेके गए दोस्तों। पोलार्ड, स्पिनर्स के नाम विकेट ही नहीं है। तो मैं सही बोल रहा हूँ कि नहीं? मतलब ये तो चलो 2019 का मैच है, लेकिन यार रिसेंटली विकेट चेंज हुआ है। ओह, हमारे कंप्यूटर ऑपरेटर ने भी शायद लिखा हुआ है, देखना पड़ेगा। The recently laid down iconic M C M A Chidambaram stadium in Chennai are made up of black soil. मैंने बोला ना ब्लैक सॉइल ऐड कर दिया गया उस पर, है ना। The presence of clay makes the black soil pitch more durable the red one, ठीक है। It doesn't deteriorate quickly, जल्दी नहीं टूटेगी। So expect pacers get a hint of extra bounce, ठीक है। हाउएवर ऑलवेज चेन्नई स्पिनर्स को हेल्प तो है, ठीक है, जो चीज़ है वो है दोस्तों। लेकिन अब ये नहीं है कि डेढ़ सौ या एक सौ सत्तर या दो सौ के नीचे आउट हो जाएगी Team, नहीं, स्कोर बनेगा, लेकिन वो जो पिच का रेगुलर मिजाज है ना, मतलब उसे चेंज नहीं, पिच को चेंज कर दिया, धरती के नीचे आपने चेंज कर दिया, धरती के ऊपर हवा को चेंज नहीं कर सकते अब, तो वो कुछ बात है दोस्तों, ठीक है। अब ये देखिए बारिश के कुछ चांस नहीं है दोस्तों, बादलबाई रहेगी, लेकिन ये देखिए बारिश के चांस ही नहीं है, हल्की फुल्की कोई तो थोड़ी बहुत बूंदाबांदी हो सकती है, लेकिन उसको ना के बराबर है। ये देखिए जिसके लिए आप हमारी वीडियो देखने आते हो, मुरली कार्तिक जी आपको Pitch Report दे रहे हैं और ये किसी और मैच की है, ध्यान मत दीजिए, लेकिन पिच तो वही है ना, पिच तो नहीं चेंज कर गई, पिच तो वही है, पूरा ग्राउंड आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये देखिए इसको करते ये ग्राउंड आपको दिख रहा है, और ये देखिए ये पिच आपको दिख रहा है, मुरली कार्तिक जी के आपको पाँव दिख रहे हैं। ये देखिए ये साथ वाले बंदे में भूल गया कौन है, अगर किसी को पता हो तो कमेंट कर देना। ये देखिए क्रैक्स हैं लेकिन बहुत छोटे क्रैक्स हैं, असर नहीं करेंगे इतना, ठीक है। तो अब छोटा कर देते हैं इसको। तो चलिए आगे देखते हैं। ग्राउंड बहुत अच्छा है यार, और ये जितना भी ग्राउंड है सारा भरा पड़ा होगा अभी, अभी से टिकट सॉल्ड आउट तो अब तो हो चुके होंगे खैर अब तक तो। ये देखो हमारे यार, मुझे मैं फ़ैन हूँ यार, कंप्यूटर ऑपरेटर बहुत अच्छी अच्छी पिक्स निकाल के लाता है। ये देखिए अगर ज़िंदगी भर की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया बहुत आ गया दोस्तों, भारत से पहले Team इनकी बहुत स्ट्रॉन्ग की, भारत के पास स्टार्स काफ़ी कम थे पहले, अब तो खैर इनके पास कमी हो चुकी है। 149 मैचेस हुए हैं आपस में, छप्पन मैच केवल भारत जीता है, जबकि तिरासी मैच यहाँ पे दोस्तों ऑस्ट्रेलिया जीता है। मार्जिन काफ़ी बड़ा है दोस्तों, लगभग सत्ताईस अट्ठाईस मैचों का मार्जिन है अगर देखा जाए तो। लेकिन ये देखिए 2019 के बाद 12 मैच हुए हैं, मुकाबला बिल्कुल बराबरी पे। अगर 6 भारत है तो 6 ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया ज़्यादा नहीं है दोस्तों, मान गए। भारत बहुत स्ट्रांग हो चुका है दोस्तों, पिछले कुछ सालों में ना भारत का लेवल ही अलग हो चुका है। 2011 के बाद तो मैं क्या बताऊं आपको।
Team न्यूज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बड़ा आपको शौक भी मैं देने वाला हूँ, अगले दो मिनट में आपको वो शौक मिलेगा। Rohit Sharma, कुलदीप यादव, Virat Kohli और हार्दिक पांड्या वापसी कर चुके हैं। Rohit Sharma इस Team की कप्तानी करेंगे, पांड्या वाइस कप्तानी करेंगे। अक्षर पटेल दोस्तों बाहर हो चुके हैं, पता लग चुका है। अश्विन को उनकी जगह पे ऐड कर दिया गया है और शायद अश्विन आपको खेलते हुए नज़र भी आ सकते हैं, शायद। मैं देख रहा हूँ, मैंने शायद वर्ड लगा रहा हूँ मैं, हालांकि खेलेंगे नहीं लेकिन मैं शायद वर्ड लगा रहा हूँ। क्यों? साउथ के प्लेयर हैं यार, यहीं पे खेल के बड़े हुए हैं वो। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो पैट कमिंस Team को लीड करेंगे। Pat Cummins, Marcus Stoinis, Warner और हेजलवुड रिटर्न हो चुके हैं Team में। ट्रेविस हेड आपको एक तरीके से शायद खेलते हुए नजर आए, लेकिन स्क्वाड का हिस्सा ज़रूर है, लेकिन वो रिकवर हुए हैं कि नहीं हुए हैं इसका अभी कोई न्यूज़ नहीं है। आपको अब तक शौक मिल गया होगा, है ना दोस्तों। मैंने अश्विन को ऐड किया है और मैंने शुभमन गिल को मैंने ऐड नहीं किया। हालांकि मुझे लग रहा है कि शायद ईशान किशन को बाहर बैठना पड़ सकता है और शुभमन गिल की एंट्री हो सकती है, क्योंकि रिसेंटली उन्हें ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट खेलने का, ओपनिंग करने का बहुत तगड़ा मौका मिला है, तो हो सकता है उन्हें खिला लिया जाए। फिर ईशान किशन बाहर बैठे हैं क्योंकि कब विकेट कीपिंग तो के राहुल ही करेंगे। तो जो एकमात्र चेंज मुझे लग रहा है वो यही लग रहा है कि ईशान किशन शायद बाहर बैठ जाएं और ये शुभमन गिल खेल जाए। वैसे ईशान किशन भी कुछ गलत तो किया ही नहीं है, लेकिन अब ग्यारह ही खिला सकते हैं। बाकी दूसरी तरफ ठीक है, क्योंकि बुमराह और जसप्रीत, क्या नाम है इनका, मोहम्मद सिराज बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। तीसरे पेसर के रूप में हार्दिक पांड्या अवेलेबल है, तो मोहम्मद शमी की यहाँ पे जगह डिफिकल्ट बन रही है। और जड्डू, अश्विन और कुलदीप तीन है ये अपने लेफ्ट आर्म चाइना मैन और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और एक right arm off spinner add हो चुके हैं Team में, तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली। Rohit Sharma की फॉर्म की बात करें दोस्तों, छप्पन रन, तिरपन रन, इक्यासी रन मानते हो, और ऑस्ट्रेलिया तो उनकी फेवरेट Team है जिसको धोते हैं ये। आप देखिए ना, और हेड टू हेड की बात करें तो 43 मैचों में ऑस्ट्रेलिया को इसने 2300 से ज़्यादा रन ठोके हैं। खुद सोच लीजिए दोस्तों, उनसठ की एवरेज है, लगभग 60 की एवरेज से ये स्कोर बनाते हैं दूसरी Team को। तो अब आप समझ चुके होंगे किस मतलब कि बेरहमी से ये दूसरी Team की धुलाई करते हैं ऑस्ट्रेलियंस की। ईशान किशन का उतना कोई बढ़िया रिकॉर्ड इस Team के अगेंस्ट नहीं है। विराट सैंतालीस मैचों में इस बंदे ने आप लगाइए 2200 से ज़्यादा रन बनाए हैं, तिरपन की एवरेज से। रिसेंट फॉर्म इनका भी बहुत बढ़िया है दोस्तों, एक 50 और एक शतकीय पारी इंक्लूड है, यानी कि ये भी इनफॉर्म चल रहे हैं।
मिस्टर अय्यर, तो श्रेयस अय्यर ने भी 9 मैचों में 270 रन बनाए हैं, 33 की एवरेज है, यंग प्लेयर है अभी। जो इस ग्राउंड पे इन्होंने एक मैच खेला है उसमें उन्होंने 70 रन की पारी खेली थी, जो बहुत अच्छी पारी है। और रिसेंट फॉर्म भी इनका ज़बरदस्त चल रहा है, जिसमें 48 रन और 105 रन की दो अच्छी पारियां शामिल हैं। केएल राहुल एक शतकीय पारी भी है इनकी, इस Team के अगेंस्ट 48 का एवरेज भी है। इस वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, दो अर्धशतकीय पारियां नज़र आ रही हैं। कुछ टाइम पहले एक शतक भी ऐड था इनका, कोहली के साथ इन्होंने लगाया था शायद। हार्दिक पांड्या, जूनियर पांड्या दोस्तों, और रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, 12 मैचों में 54 की एवरेज है इस Team के अगेंस्ट और 11 विकेट्स भी हैं। इस ग्राउंड पे भी इन्होंने 123 रन बनाए हैं केवल 2 मैचों में और 5 विकेट भी लिए हैं, यानी ये बंदा कैप्टन चॉइस हो सकता है। वैसे भी ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट बंदा अच्छा खेलता है, बॉलिंग भी अच्छी करता है। और विकेट्स की बात करें तो 3 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, फिर 87 रन, यानी धमाकेदार प्लेयर है। रविंद्र जडेजा, सर रविंद्र जडेजा सर की उपाधि इन्हें मिली हुई है, कुंगफू पांड्या को जैसे मिली हुई है कुंगफू की। 42 मैचों में 550 से ऊपर रन है, 34 विकेट है, है ना। इस ग्राउंड पे 3 मैचों में इस बंदे के 3 विकेट है, 39 रन थोड़े से कम है और विकेट ज़रूर ले रहे हैं, 3 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, विकेट ज़रूर ले रहा बंदा। रविचंद्रन अश्विन 17 मैचों में ऑस्ट्रेलिया के 20 बंदों को इन्होंने पवेलियन की राह दिखाई है। इस वेन्यू पे इन्होंने 3 मैचों में 5 विकेट लिए हैं, राइट। और रिसेंट फॉर्म की बात करें तो 3 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, तो एक आध ही विकेट तो ये लेके जाएगा। कुलदीप यादव स्टार, जिसको मतलब कि ऑस्ट्रेलिया थोड़ा सा घर बैठ के सोच रही होगी इस समय, हालांकि घर नहीं है वो यहीं पे है, सोच ज़रूर रही होगी कि इनका और बुमराह का तोड़ निकाला जाए, लेकिन आउट ऑफ द सिलेबस फिर सिराज भी आ सकते हैं, तो उनके माइंड में वो भी हो रहा होगा उसे भी सिलेबस में इंक्लूड कर लिया जाए। जब से उन्होंने श्रीलंका की कौन कौन गई थी फाइनल में जिसकी इनकी बुरी हालत की थी, 2 विकेट, 4 विकेट, 5 विकेट, 0 विकेट, क्या बात है। जसप्रीत बुमराह 3 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, 2 विकेट, 1 विकेट, इसे कहते हैं रिकॉर्ड, इसे कहते हैं रिकॉर्ड दोस्तों। 6 विकेट ये थे, श्रीलंका ही थी शायद, मेरा अब ध्यान में नहीं है। 5 मैचों में 6 विकेट्स हैं, इस वेन्यू पे भी 2 विकेट और रिसेंट परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी है। ये कैप्टन ये भी बनाया जा सकता है, लेकिन थोड़ा सा स्पेसर्स का फेवर कम करेगा ग्राउंड। बॉलिंग लाइनअप भारत का कैसे चलेगा? बुमराह, सिराज और पांड्या, तीसरा ऑप्शन पांड्या ही है दोस्तों, शामी नहीं अवेलेबल, अवेलेबल है सॉरी, वो खेलेंगे नहीं। ये तीनों करेंगे दोस्तों शुरुआत। मिडिल ओवर्स में आएंगे सर रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव, कुलचा का केवल कू आएगा, एल भी आएगा, सॉरी कुल आएगा, और रविचंद्रन अश्विन। डेथ बॉलिंग की बात करें तो वही तीनों डेथ करेंगे। हालांकि कुलदीप को भी थोड़ा सा डेथ से पहले लाया जाएगा। प्लेयर बैटल ये काफ़ी देखने वाला है, क्यों? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है दोस्तों, इसे स्किप मत करना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Rohit Sharma जैसे ही दोस्तों आएंगे तो आपको ना मार्कस स्टोइनिस शायद देखने को मिले चाहे ना मिले, राइट। आपको ना एडम ज़ैम्पा ज़रूर दिखेंगे, क्यों? एक तो स्पिन का ग्राउंड रहने वाला है और स्टार्टिंग के पाँच छः ओवर्स के बाद आपको ज़ैम्पा दिख जाएंगे यहाँ पे, क्यों? ज़ैम्पा ने चार बार आउट किया इसको, मानते हो? पैट कमिंस ने तो लगभग ना के बराबर है, लगभग पैंतीस चालीस ओवर में दो बार आउट किया है, नहीं स्टोइनिस ने तीन बार आउट किया है, स्टार्क ने तीन बार किया है, ज़ैम्पा ने चार बार आउट किया है दोस्तों, है ना। ईशान किशन, ईशान किशन जैसे ही आएंगे दोस्तों ज़ैम्पा फिर आपको दिखेंगे, क्यों? लेफ्ट हैंडर है, तंग जरूर करेंगे। आगे चलते हैं, Virat Kohli, ज़ैम्पा ने इनको भी तंग किया है, लेकिन हेजलवुड जैसे ही Virat Kohli आएंगे सबसे पहला ओवर हेजलवुड आपको करते हुए दिखेंगे, क्यों? केवल 50-55 गेंदों में चार बार आउट किया और स्कोर्स भी बनाने नहीं दिए Virat Kohli को इसने। ये रिकॉर्ड सबने अब तक उठा के देख लिया होगा। ऑस्ट्रेलिया ने सबसे पहले यही उठाया होगा कि किस बॉलर ने Virat Kohli को ज़्यादा आउट किया। मेरे पास ऐसा कौन सा हुक्म का इक्का है जो Virat Kohli को शांत कर सकता है, क्योंकि अगर इनके ये 20-30 रन मतलब क्रॉस कर गए तो ये बंदा शतक से पहले नहीं रुकेगा, ये 80-85 रन से ज़्यादा मार के जाएगा और वो काफ़ी है, अपना काम बंदा करके जाएगा, है ना। तो ये चीज़ सबसे पहले उठा ली होगी सबने कि अगर Virat Kohli आएगा ना, साथ ही अगला ओवर आपको हेजलवुड करते हुए नजर आ जाएंगे, क्योंकि शुरू शुरू में बंदा थोड़ा आंखें जमाएगा, उस बिटवीन अगर आउट हो गए दो तीन ओवर में हो गए, फिर ये आउट नहीं होने वाले, है ना। तो हेजलवुड, ज़ैम्पा, बाकी तो दोस्तों किसी ने आउट ज़्यादा कुछ किया नहीं है, और वैसे भी Virat Kohli को तंग करने वाले प्लेयर दुनिया में बहुत कम है। श्रेयस अय्यर, श्रेयस अय्यर को ज़्यादा किसी ने तंग नहीं किया दोस्तों, स्टार्क ने भी कुछ खास तंग नहीं किया ना ना सबके अगेंस्ट एक एक बिगड़ा हो, जाहिर सी बात है नए प्लेयर हैं अभी, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट ज़्यादा नहीं खेले। तो प्लेयर बैटल में एक बहुत बड़ी बात हमें देखने, और के एल राहुल का भी सेम है दोस्तों, ये भी जैसे ही आएंगे एडम ज़ैम्पा दिखेंगे, चार बार आउट किया एडम ज़ैम्पा ने इनको, है ना। तो कुछ बड़े नाम जो हमें देखने को मिले, हमें एडम ज़ैम्पा Team में रखने हैं, हमें हेजलवुड Team में रखने हैं अपनी, मार्कस स्टोइनिस हमें Team में रखने हैं, है ना। ये कुछ प्लेयर्स हैं जो हमें Team में रखने हैं अपनी। पैट कमिंस को ज़्यादा किसी ने तंग नहीं किया, पैट कमिंस ने थोड़ा बहुत तंग किया हार्दिक पांड्या को।
थोड़ा गलत बोल गया शायद, खुद सेट कर लेना। रविंद्र जडेजा, एडम जैम्पा ने इनको तंग किया दोस्तों। वैसे भी स्पिन का ग्राउंड है तो थोड़ा सा जैम्पा इंपॉर्टेंट रहेंगे, हमारी Team में भी रहेंगे। जीतेगा कौन मुझे पता नहीं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की Team भी बहुत तगड़ी है दोस्तों। देखो मैं भारतीय हूँ, चाहता हूँ भारत जीते, वर्ल्ड कप जीते भारत, लेकिन दोस्तों आ, बाकी टीमें भी घास चरने नहीं आई दोस्तों। हालांकि भारत के जीतने के चांस ज़्यादा हैं क्योंकि होम Team है, लेकिन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया हमेशा से इतिहास रहा है इनका, वर्ल्ड कप में अच्छा प्रदर्शन करती है। खैर वो भी अभी थोड़ा सा भगवान को याद कर रही होगी किससे पंगा पड़ गया। पहला ही मैच होम Team से खेलने को मिल गया, वो भी भारत से खेलने को मिल गया। और अगर कहीं इन्होंने भारत को हरा दिया ना तो ये वर्ल्ड कप नहीं हारने वाले दोस्तों, बहुत तगड़ी Team को हराएंगे। जैसे वो 2007 में बयान आया था ना, नहीं पता नहीं 2011 में आया था, रिकी पॉन्टिंग का आया था शायद, कि जिसने हमको हरा दिया उसे कौन हरा सकता है। मतलब कि 2011 में आया था शायद, पता नहीं किसका बयान आया था जब ऑस्ट्रेलिया को क्वार्टर फाइनल में हराया था ना। हाँ, वो तो 2011 वर्ल्ड कप में आया था, जब ऑस्ट्रेलिया को हमने हराया था उस समय बयान आया था कि अब ये वर्ल्ड कप जीतेगी Team, जबकि उसके बाद सेमीफाइनल और फाइनल पड़ा था, लेकिन इन्होंने कह दिया था कि जिसने हमको हरा दिया वो फाइनल जीतेगा, वो वर्ल्ड कप जीतेगा। हुआ भी यही। तो अब हम बोल रहे हैं कि अगर ये भारत को हराएंगे तो ये वर्ल्ड कप जीतेंगे। तो आप देख लीजिए दोस्तों, ठीक है। हालांकि मेरे और रिकी पॉन्टिंग में बहुत फ़र्क है, वो लेजेंड है और हम जस्ट एक प्रेडिक्टर, ठीक है। ये देखिए David Warner, Mitchell Marsh, Mitchell Marsh बहुत अच्छी फॉर्म में है। स्टीव स्मिथ, मार्नस लाबुशाने बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। जॉर्ज इंग्लिश भी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, मौके कम मिल रहे हैं लेकिन बहुत अच्छी फॉर्म में है। मार्कस स्टोइनिस आगे बॉलिंग में अच्छा कर रहे हैं। ग्लेन मैक्सवेल केवल बॉलिंग में अच्छा कर रहे हैं। पैट कमिंस दोस्तों बैटिंग में ठीक ठाक कर रहे हैं। सीन एबेट, शॉन एबेट बोलते हैं हालांकि इनको, मिचेल स्टार्क और Adam Zampa, Adam Zampa bowling अच्छी कर रहे हैं। वीडियो ज़्यादा लंबा तो नहीं हो रहा दोस्तों, देखिए ज़रा एक बार। नहीं नहीं कोई खास लंबा नहीं हो रहा दोस्तों। डेविड वार्नर भारत के अगेंस्ट खेलना बहुत पसंद करते हैं। रिसेंट इनिंग्स शायद भारत के अगेंस्ट ही थी इनकी और तीन मैचों की ही थी। मुझे लगता है ये कहीं भारत के अगेंस्ट का स्कोर तो नहीं है रिसेंट, आप देखें तो ज़रा नीचे यहाँ पे देखिए, ये तीन फिफ्टीज़ कहीं भारत के अगेंस्ट ही तो नहीं आई मेरे माइंड में, अगर सही मैं स्ट्राइक कर रहा हूँ तो देख लेना आप खुद। लेकिन रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, अगर तीन फिफ्टी बंदा लगा के आ रहा है मतलब यार एक ड्रीम फॉर्म, ड्रीम एक अपना बैक लेके आ रहा है बंदा। भारत के अगेंस्ट पचास से ऊपर का एवरेज है, बहुत तकड़ा एवरेज है बंदे का। मिचेल मार्श छिहत्तर का एवरेज भारत के अगेंस्ट, दस मैचों में साढ़े चार सौ से ज़्यादा रन।
बोलना पड़ेगा यार, बंदा मस्त है। और रिसेंटली एक छियानवे रन की पारी भी आई है इनकी, इस ग्राउंड पे भी सैंतालीस रन बनाए हैं इस एक मैच में इसने। स्टीव स्मिथ, इसका भी एवरेज बहुत खतरनाक है यार भारत के अगेंस्ट, मतलब यार क्या खा के उतरते हैं ये। और चौवन रन का एवरेज यार, सत्ताईस मैच में बारह सौ से ऊपर, साढ़े बारह सौ से ऊपर रन यार, मस्त है। चौहत्तर रन और इकतालीस रन एक रिसेंट, दो दो अंडे भी हैं हालांकि बीच में। मार्नस लाबुशेन एक बहत्तर रन और चवालीस रन और उनतालीस रन की अच्छी पारियां इनकी इंक्लूड है। लेटेस्ट एक बहत्तर रन की पारी है। इंग्लिश इंग्लिश की दो और लगभग अर्धशतकीय पारियां हैं, लेकिन इग्नोरेबल प्लेयर है। क्यों? थोड़ा सा अंडररेटेड प्लेयर है दोस्तों, बहुत अच्छी फॉर्म कर, लेके आते हैं हर मैच में, जब मौका मिलता है प्रदर्शन भी अच्छा करते हैं, लेकिन एक तो चांस कम मिलते हैं और क्रीम इतनी है इनकी Team में, इनकी इनको थोड़ा सा मतलब कि अवॉइड कर दिया जाता है, जबकि बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, जब जब ओपनिंग करते हैं तो बहुत अच्छा खेलते हैं। मार्कस स्टोइनिस रिसेंट अगर देखा जाए दोस्तों, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तो विकेट हर मैच में ले रहा है, लेकिन बैटिंग में कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं कर रहा। अगर बैटिंग में देखा जाए तो उनतीस रन आपको दिखेगा, अठारह दिखेगा, दस दिखेगा, सत्रह दिखेगा, सैंतीस, कोई बड़ा स्कोर आपको नहीं दिखेगा यहाँ पे। क्यों? मौके उस लिहाज से नहीं मिल रहे। जब ये ओपनिंग करते हैं बीबीएल में तो यार इनसे बेटर कैप्टन कोई वर्ल्ड कप में होता नहीं है, सॉरी Dream11 पे। ग्लेन मैक्सवेल, ग्लैनी दोस्तों, मैक्सी, जब ये पंजाब में थे इनका नाम रख दिया गया था गलेंदर सिंह मैक्सवेल। बहुत प्यार मिला पंजाबियों से इनके दोस्तों। भारत के अगेंस्ट कोई खास एवरेज नहीं है, लेकिन खेलते बहुत प्यार से दोस्तों, भारत की धुलाई भी बहुत करते हैं। और आपको बताऊं अभी फॉर्म ख़राब चल रहा है तो भारत शायद इनकी भी धुलाई बहुत करेगा, बदले लेने का टाइम है। पैट कमिंस उन्नीस मैच पचहत्तर रन, कोई बिल्कुल ख़राब रन है, विकेट्स बहुत अच्छे, छब्बीस विकेट्स हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो हर मैच में विकेट है, दो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, विकेट्स हर मैच में इनके। हालांकि उनसे बेटर रिकॉर्ड आपको मिलेगा यहाँ पे शॉन एबट का। ये देखिए ना, अरे ओ सॉरी पीछे हो गया, दो विकेट, जीरो, दो विकेट, एक विकेट, नहीं नहीं उनका ज़्यादा बेटर था, स्टार्क का शायद ज़्यादा बेटर होगा। हाँ, तीन विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट दोस्तों, चार विकेट, क्या बात है, क्या बात है। एडम जैम्पा चार विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट। इस ग्राउंड पे भी देखिए यार, दो मैचों में पांच विकेट है, बहुत तगड़ा बॉलर है। और भारत के अगेंस्ट इक्कीस मैचों में चौंतीस विकेट है यार, मस्त प्लेयर है। ऑस्ट्रेलिया का बॉलिंग कैसे चलेगा अगर बात करें तो ओपनिंग बॉलिंग्स करेंगे स्टार्क और कमिंस, वन चेंज में आएंगे शॉन एबट, ये तीनों ही करेंगे। स्टॉइनिस एक आधा ओवर शायद फेंक जाए, अदरवाइज आप लगाइए पंद्रह ओवर्स में आपको मैक्सिमम ओवर्स इन तीनों के ही दिखेंगे। स्टार्क और कमिंस के लगभग पाँच पाँच देखने को मिल सकते हैं, शॉन एबट के दो से तीन देखने को मिल सकते हैं, और एक आधा ओवर आपको जैम्पा का भी, दो दो ओवर मिनिमम आपको जैम्पा के देखने को मिलेंगे, है ना। डेथ ओवर्स की बात करें तो मार्कस स्टोइनिस, शॉन एबट वही करेंगे। स्टोइनिस यहाँ पे आपको मेजर रोल अदा करते हुए नजर आएंगे, स्टार्क से ज़्यादा मुझे लगता है स्टोइनिस ओवर करेंगे डेथ में।
प्लेयर बैटल ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि आपस में बहुत खेली है ये Team रिसेंटली, ये भारत में खेल के भी आए तो एक्सपीरियंस ज़रूर होगा इनको। वार्नर की बात करें, वार्नर को तंग कौन करता है? शमी। ये रिकॉर्ड हालांकि सबने देख लिया होगा और खुश भी होंगे वार्नर की शमी नहीं खेलेंगे तो मैं बच गया, क्योंकि दूसरी Team की प्लेइंग इलेवन का लगभग अंदाज़ा हो ही जाता है, है ना। और मतलब वार्नर तो दुआ कर रहे होंगे कि यार मतलब शमी ना खेले, शमी ना खेले, लेकिन भारत ने भी ये रिकॉर्ड देख लिया होगा और कहीं ना कहीं भारत भी पूरी ट्राई करेगा कि वो मोहम्मद शमी को खिलाएं, क्योंकि वार्नर बहुत घातक साबित होते हैं, सबको पता है वार्नर क्या कर सकते हैं। तो उस लिहाज से भारत चाहेगा कि अगर किसी तरीके से हम मोहम्मद शमी को एडजस्ट कर लें, क्योंकि वार्नर का विकेट बहुत ज़रूरी है। और ऐसा नहीं है केवल वार्नर, इन्होंने मिचेल स्टार्क, मिचेल मार्श को भी तंग किया इन्होंने दोस्तों, है ना। आप देखिए ना, शमी ने लगभग सौ बॉलों में तीन बार आउट किया है, जड्डू ने भी दो बार आउट किया, लेकिन वो लगभग बीस ओवर में किया है। कुलदीप यादव ने तंग किया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी है, जब तक कुलदीप यादव आते हैं वार्नर सेट हो चुके होते हैं। तो हालांकि हार्दिक पांड्या ने ज़्यादा तंग नहीं किया, तो अगर किसी ने तंग किया है तो सबसे ज़्यादा वो दोस्तों मोहम्मद शमी ने तंग किया, और वो ऐसे बॉलर है जो पहले ओवर से तंग कर सकते हैं, वो पेसर वो पहले ओवर डाल सकते हैं। मिचेल मार्श की बात करें तो इनको तंग, इनको भी देख लो शमी ने तंग किया है, है ना। और ऐसा कि दूसरा मुझे बॉलर दिख नहीं रहा जो ओपनिंग में बॉलिंग कर सकता है, हार्दिक पांड्या नहीं करेंगे दोस्तों। तो शमी इस लिहाज से इंपॉर्टेंट है, खेल सकते हैं। स्टीव स्मिथ, स्टीव स्मिथ और शमी ने इनको भी तंग किया यार, हार्दिक पांड्या ने भी तंग किया। तो मुझे लग रहा है अब अश्विन बैठ जाएंगे, अब अब अश्विन के चांस मुझे कम लग रहे हैं यार। मतलब जो Team की दिल और धड़कन है उन सबको मोहम्मद शमी ने आउट किया है, और वो भी उस समय पे जब ये सेट नहीं होते। मतलब अगर इकलौता बॉलर कोई अगर उस समय बॉलिंग कर सकता है तो वो मोहम्मद शमी है। तो शायद कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि मोहम्मद शमी खेलेंगे दोस्तों। हालांकि कोई भी ऐप, कोई भी कुछ नहीं, मैं खुद भी नहीं बता रहा कि वो खेलेंगे, लेकिन ये रिकॉर्ड देख के मुझे लग रहा है कि यार एक्सपर्ट्स ने रिकॉर्ड ज़रूर देखा होगा। और वर्ल्ड कप जैसे इंपॉर्टेंट मैच में चाहे शमी विकेट ना ले, है ना, लेकिन मान लीजिए आप भी गली क्रिकेट खेलते हो और आपको किसी प्लेयर ने, किसी आपके साथी ने चार बार आउट किया है, और जब आप बैटिंग करने हो एकदम से आपको वही बॉलर दिख जाए जब आप सेट नहीं हो, तो थोड़ा सा तो मनोबल डाउन होता है ना कि यार ये फिर आ गया, कौन आ गया यार, गुस्सा तो आता है ना एक, तो वही चीज़ है, मतलब आधा कॉन्फिडेंस वहीं डाउन हो जाता है। तो भारत भी वही चाहेगा, भारत चाहेगा कि यार शमी चाहे विकेट ना ले, लेकिन जब शमी आएगा बंदे का मनोबल डाउन होएगा और वो साथ वाले बॉलर को मारने की कोशिश करेगा, विकेट गिर जाएगी। देखो भारत का ये मोटिव नहीं है कि शमी विकेट ले, भारत का मोटिव मेन होता है कि शमी केवल डरा दें, विकेट कोई भी ले जाए कोई दिक्कत नहीं, भारत केवल विकेट से मतलब है, वो जो मर्जी ले, है ना। तो वो चीज़ है। बुमराह, शमी, शार्दुल, शार्दुल नहीं खेलने वाले दोस्तों, जड्डू ने ज़्यादा तंग नहीं किया, हार्दिक पांड्या ने बहुत तंग किया इनको, लेकिन वो उस समय आएंगे शायद ना ही, है ना।
सिराज ने भी तंग किया दोस्तों, पिछले मैच में किया है। मार्नस लाबुशेन, अब देखो बुमराह ने तंग किया है दोस्तों, जड्डू ने भी किया है, कुलदीप यादव ने भी किया, अश्विन ने बहुत तंग किया दोस्तों इनको। और ये उस वो समय होगा जब ये आएंगे तब स्पिन ही चल रही होगी, तो ये भी थोड़ा डरेंगे कि यार लगभग दस बारह बॉलों में दो बार आउट कर गया मुझे, तो खुंदक तो आती है एक। इंग्लिश, अश्विन ने बहुत ज़्यादा तंग किया इनको दोस्तों। बुमराह ने, हालांकि उस समय शायद बुमराह बॉलिंग नहीं करेंगे तो अश्विन को ये थोड़ा सा संभल के खेलेंगे, केवल चार रन बना पाए बारह बॉलों में। मार्कस स्टोइनिस, शमी ने इनको भी तंग किया है दोस्तों, स्टोइनिस ने तंग किया है, सॉरी स्टोइनिस ने इनको नहीं, इन्होंने स्टोइनिस को तंग किया है। ग्लेन मैक्सवेल, मोहम्मद शमी ने इनको भी तंग किया है यार, डेफिनेटली खेलेगा ये बंदा, डेफिनेटली खेलेगा, ठीक है, कोई माने चाहे ना माने, मुझे लगता है ये बंदा खेलेगा, ठीक है। मैं फ़ैन हो गया बंदे का यार, ऑस्ट्रेलिया जैसी मजबूत Team को इसने घुटनों पे ला दिया। और रवि अश्विन ने भी तंग किया है, बुमराह ने भी हालांकि इनको तंग किया है, कुलदीप यादव ने भी तंग किया है, रवि जडेजा ने इतना तंग नहीं किया दोस्तों। प्राइम प्लेयर्स, हालांकि जब ग्लेन मैक्सवेल आते हैं ना तो चहल ने बहुत तंग किया है इनको दोस्तों, उनका रिकॉर्ड अभी मैंने दिखाया नहीं क्योंकि वो खेलेंगे नहीं, अदरवाइज यूजी चहल ने बहुत तंग किया इनको, कल्पा कल्पा देते हैं मतलब यार, किसी के बारे में मूवमेंट हो तो कमेंट ज़रूर करना। प्राइम प्लेयर्स भारत के, देखो अब आपको ईशान किशन नहीं दिखेंगे क्योंकि मुझे लग रहा है कि शायद वो नहीं खेलेंगे। अगर गिल खेलेंगे तो दोस्तों गिल मेरा कैप्टन होगा। Rohit Sharma क्योंकि रिसेंटली बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, Virat Kohli रिसेंटली बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, श्रेयस अय्यर मैं ऐड नहीं कर पाया क्योंकि सभी मैं ऐड नहीं कर सकता। लोकेश राहुल, हार्दिक पांड्या सबसे बड़े इस Team के दिग्गज, क्योंकि लगभग वो सात आठ ओवर और आप लगाइए ये और रविंद्र जडेजा, ये दो ऐसे प्लेयर हैं जो मैक्सिमम ओवर्स करेंगे एज एन ऑलराउंडर, और आप लगाइए बैटिंग विंग पर मैक्सिमम रोल अदा करेंगे मैच में, मतलब पॉइंट्स देने का सबसे ज़्यादा जो चांस होगा वो इन्हीं दोनों के पास होगा, है ना। रविचंद्रन अश्विन, कुलदीप यादव, बुमराह और सिराज, बॉलिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है भारत की। ऑस्ट्रेलिया, आपको बहुत सेटबैक लगा होगा, मैंने मिचेल मार्श का नाम ऐड नहीं किया, टेलीग्राम पे आपको बताऊंगा एक रीज़न है मैंने ऐड क्यों नहीं किया। डेविड वार्नर लगातार तीन अर्धशतक, स्टीव स्मिथ फैब फोर के player, Marnus Labuschagne recent form, Marcus Stoinis death bowling specialist और फिनिशिंग टचेस देंगे। मैक्सवेल करना नहीं चाहता था, क्या बताऊँ अब क्यों किया है, कंप्यूटर वेटर की गलती है, मैंने नहीं किया, ठीक है। Pat Cummins, Sean Abbott, Mitchell Starc और एडम ज़ैम्पा, ज़ैम्पा सबसे इंपॉर्टेंट है।
अगर भारत पहले बैटिंग करेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है दोस्तों, एक सेकंड वीडियो कितनी बन गई, सॉरी केवल दो मिनट लगेंगे आपके। अगर भारत पहले बैटिंग करेगा तो Team क्या रहेगी और ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगा तो Team क्या रहेगी, ध्यान से सुनिए। ये देखिए, भारत पहले बैटिंग कर रहा है तो आपको हार्दिक पांड्या कैप्टन दिख रहे हैं, क्यों? लगभग 35 ओवर के बाद आ जाएंगे, मतलब 30-35 रन बना गया बंदा और छठा बॉलर है भारत का, मैं बता रहा हूं, तीसरा तेज गेंदबाज है और छठा बॉलर है, मतलब सात ओवर ये बंदा लगभग करके जाएगा तो मैक्सिमम रोल अदा करेगा। जड्डू ऐड नहीं है इसमें, क्यों जड्डू को नहीं ऐड किया यार आपने, बताऊं दोस्तों। सेकेंड इनिंग्स में स्पिन का कोई खास रोल रहने नहीं वाला है ना, और फर्स्ट इनिंग्स में जड्डू की कोई बैटिंग से मुझे कोई खास उम्मीद नहीं है, तो मुझे चाहिए था यहाँ पे सेकेंड इनिंग्स का main spinner. Jaddu second spinner है, मेन स्पिनर है कुलदीप यादव। आपको फर्स्ट इनिंग्स में कुलदीप यादव नहीं दिखेंगे, ये देखिए ना, जब ऑस्ट्रेलिया बैटिंग कर रहा है आपको नहीं दिख रहा है, यहाँ पे आपको जड्डू दिख रहा है। थोड़ा सा माइंड तो लगाइए यार। ये देखिए ऑस्ट्रेलिया के आपको तीनों पेसर दिखेंगे, ऑस्ट्रेलिया का स्पिनर आपको नहीं दिखेगा, यहाँ पे आपको केवल भारत का स्पिनर दिखेगा, है ना। ये देखिए यहाँ पे आपको ऑस्ट्रेलिया का स्पिनर दिखेगा, यहाँ पे भारत का स्पिनर नहीं दिखेगा, ये केवल एज ए बैट्समैन है। यहाँ पे आपको ऑस्ट्रेलिया का स्पिनर दिखेगा, यहाँ पे भारत का स्पिनर दिखेगा। और जब भारत पहले बैटिंग कर रहा है तो सेकंड इनिंग्स का स्पिनर वीसी है, जब ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग कर रहा है तो सेकंड इनिंग्स का स्पिनर वीसी है। मेरा अपना टैक्ट है, सेकंड इनिंग्स में स्पिन को हेल्प मिलेगी, जैसे जैसे विकेट टूटेगा, चाहे विकेट नहीं टूटेगा लेकिन फिर भी एक तरीके से खेलेगा ना गेम, विकेट स्लो होगा, हल्के से क्रैक्स आएंगे, स्पिन मज़ेदार बनेगा। तो जो भी बॉलर सेकंड इनिंग्स में स्पिन विकेट करेगा दोस्तों, बॉलिंग करेगा, वो मेरा वीसी है, मेन स्पिनर है जो Team का। ये देखो ना, यहाँ पे मैंने मैक्सवेल तक को लिया है, क्यों? अरे यार ये भी तो स्पिन बॉलिंग करेगा, अगर स्पिन को हेल्प दिखेगी मैक्सवेल साथ ही आ जाएंगे, थोड़ा माइंड लगाया करिए, है ना। ये देखिए बैटिंग में कोई खास मैंने चेंजेस नहीं किए हैं दोस्तों, केवल भारत की पहले बैटिंग है तो थोड़ा सा ओपनर दूसरी Team के कहर गुजार सकते हैं, तो ये दोनों मैंने रखे हैं, है ना। और यहाँ पे दो प्लेयर मैंने बाहर भी रखे हैं, ईशान और दूसरा कौन था अपना Virat Kohli. यहाँ पे विराट आ चुके हैं दोस्तों Team में, तो हल्के फुल्के चेंजेस मैंने रखे हैं। बैटिंग ऑस्ट्रेलिया की मैंने कोई खास चेंज नहीं की है, है ना। अब दोस्तों ये फाइनल Team नहीं है, अगर आपको फाइनल Team चाहिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, आपको मिल जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।